नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं JAZZBaat24. आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबर पर।
जिसका राजा व्यापारी होता है उसकी प्रजा भिखारी होती है। BJP पर Sanjay Raut का तंज। Sanjay Raut ने कहा कि BJP देश के बारे में नहीं सोचती, बल्कि वो उद्योगपतियों और व्यापारियों के बारे में सोचती है। पीएम नरेंद्र मोदी पर तंज करते हुए राउत ने कहा कि जिसका राजा व्यापारी होता है उसकी प्रजा भिखारी होती है। ऐसे में BJP आज देश को भिखारी बनाने का काम कर रही है। कांग्रेस नहीं होती तो देश को आज़ादी नहीं मिलती, कांग्रेस नहीं होती तो देश को नेतृत्व नहीं मिलता। पंडित नेहरू से लेकर मनमोहन सिंह तक लोकसभा चुनाव से पहले ये बयान दिया है उद्धव ठाकरे यूबीटी गुट के शिवसेना सांसद Sanjay Raut ने। राउत ने कहा कि अगर कांग्रेस नहीं होती तो पाकिस्तान के दो टुकड़े नहीं होते। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि ज्ञान विज्ञान और टेक्नोलॉजी में देश ने जो प्रगति की है ये सब कांग्रेस की वजह से ही हुई है। दरअसल BJP की तरफ से एक किताब लॉन्च की जा रही है जिसका शीर्षक है कांग्रेस नहीं होती तो क्या होता। इसके बारे में जब मीडिया ने Sanjay Raut से सवाल किया तो उन्होंने देश में कांग्रेस के योगदान के बारे में बताया और कांग्रेस की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि अगर देश में कांग्रेस नहीं होती तो ये देश अखंड नहीं रहता। BJP पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसी बहुत सी बातें हैं जो BJP के लोगों की समझ से ऊपर हैं, ऐसे में वे लोग ये बातें नहीं समझेंगे। BJP देश को भिखारी बनाने का काम कर रही है। शिवसेना सांसद Sanjay Raut ने आगे कहा कि BJP देश के बारे में नहीं सोचती, बल्कि वो उद्योगपतियों और व्यापारियों के बारे में सोचती है। पीएम नरेंद्र मोदी पर तंज करते हुए राउत ने कहा कि जिसका राजा व्यापारी होता है उसकी प्रजा भिखारी होती है। ऐसे में BJP आज देश को भिखारी बनाने का काम कर रही है। राउत ने कहा कि BJP को कांग्रेस और शिवसेना जैसी पार्टियों की विचारधारा और उनकी भूमिका को समझ लेना चाहिए। BJP ना होती तो देश में दंगे घोटाले नहीं होते। इसके आगे Sanjay Raut ने यह भी बताया कि अगर देश में BJP नहीं होती तो क्या होता। उन्होंने कहा कि BJP ना होती तो बहुत कुछ होता, देश में दंगे नहीं होते, देश का रुपया मजबूत होता, साथ ही देश की प्रतिष्ठा और भी ज्यादा बढ़ती और देश पर जो कर्ज है वो कम होता। राउत ने कहा कि BJP ना होती तो जो लोग देश छोड़कर भाग गए हैं वो नहीं भागते। इसके साथ ही सांसद ने घोटालों का जिक्र करते हुए कहा कि अगर BJP ना होती तो इलेक्टोरल बॉन्ड और राफेल जैसे घोटाले नहीं होते। आपको बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव में BJP के विजय रथ को रोकने के लिए बनाए गए इंडिया अलायंस में उद्धव गुट की शिवसेना भी शामिल है और मिलकर चुनाव लड़ रही है। हालांकि फिलहाल सीटों के बंटवारे को लेकर पेंच फंसा हुआ है। महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी ने अभी तक एक भी सीट पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान नहीं किया है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और बने रहिए JAZZBaat24 पर। ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल JAZZBaat24 को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आप हमारी न्यूज को फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।